ग्रेमंत्रे अमित शाह के फरजी वीडियो के माबले में दिल्ली पुलिस ने अब तक आठ राज्यों में 16 से ज्यादा लोगों को नोटिस जारी किये हैं इनमें हर्याणा में कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता कैप्टन अजय यादो भी शामिल हैं पुलिस का कहना है कि फरजी वीडियो को एक्स पर डालने वाले 25 से ज्यादा लोगों के नाम सामने आ चुके हैं काफी वीडियो डिलीट करवा दिये गए हैं लेकिन इसके बाद भी लोग इसे एक्स पर पोस्ट कर रहे हैं जिन लोगों ने अपने हैंडल से इसे पोस्ट किया है पुलिस उन सभी को पूचताच के लिए बुला रही है दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल की साइबर वेंग, इंटिलिजेंस, फ्यूजन और स्ट्रेटेजिक ऑपरेशन, आई एफ एस ओ के वरिष्ट अधिकारी के अनुसार, जाच, नागालेंड, जारखन, तेलंगाना, यूपी, एमपी, राजस्थान, हरियाडा और दिल्ली तक दिल्ली के ओम विहार निवासी एक व्यक्ति को भी नोटिस दिया गया है, हालाक इस व्यक्ति का कहना है कि उसका मोबाइल कोई और इस्तेमाल कर रहा है, नोटिस देने के लिए पुलिस की अलग-अलग टीमें भेजी गई है, फरजी वीडियो वारल होने वाले 25 से ज्याद लोगों के नाम सामने आ चुके हैं, इनमें ज्यादा तर कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष हैं, सभी को पूछताज के लिए 1 मई को सुबा 10 बज कर 20 मिनट पर द्वार का इस्तित IFSO के आफिस में बुलाया गया है, सभी बुधवार को नहीं आये तो फिर से कानूनी नोट जिन लोगों को नोटिस दिये गए हैं, उनसे पूछताज कर फरजी वीडियो प्राप्त करने का सुरूत पूछा जाएगा, इससे पुलिस को वीडियो बनाने वाले शक्स को पकड़ने में आसानी होगी डॉक्टर हेमंत तिवारी पुलिस उपायुकत आई एफ एस सो, स्पेशल सेल दिल्ली पुलिस ने ये जानकारी दी आई एफ एस सो की टीम सोशल मीडिया के सभी मात्यमों को देख कर ये पता करने की कोशिश कर रही है कि 27 अप्रायल से किनकिन राज्यों में किनकिन लोगों ने अब तक एक्स पर वीडियो पोस्ट किया है पुलिस फर्जी वीडियो पोस्ट करने वालों की पहचान और नोटिस भेजने की कारवाई में जुटी होई है फर्जी वीडियो पोस्ट करने वाले को CRPC की धारा 91 और 160 के तहद नोटिस भेजे जा रहे हैं CRPC 160 के तहट के इसकी जाच के लिए पुलिस के पास अधिकार होता है कि वह किसी भी जाच में शामिल होने के लिए नोटिस भेज सकती है साथ ही CRPC 90 के तहट लोगों को दस्ता वेज अथवा अन इलेक्ट्रोनिक गैजट पेश करने के लिए कहा जाता है तो अमित शास से जुड़े इस वीडियो लिक मामले में लगातार कारवाई हो रही है और अब पूछताज भी होगी कर दो अमित शास से जुड़े इस वीडियो लिए भी होगी